देश में साढ़े सात लाख करोड़ रुपए के टर्नओवर वाले ऑटोमोटिव सेक्टर को कोविड के दौर में कई चुनौतियों का सामना करना पड़ा। केंद्रीय सड़क राजमार्ग और परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा घोषित पचपन ट्रिलियन अर्थव्यवस्था के निर्माण में इस क्षेत्र की महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगी। वह इंटरनेशनल ऑटोमोटिव टेक्नोलॉजी विषय पर बोल रहे थे। इस अवसर पर बोलते हुए गडकरी ने कहा कि भविष्य में ऑटोमोटिव सेक्टर देश का नंबर वन सेक्टर होगा। ऑटोमोटिव सेक्टर को मजबूत करने और मदद करने के लिए सरकार कई योजनाएं लेकर आई है। इलेक्ट्रॉनिक वाहनों, बैटरी, हाइड्रोजन ईंधन के इस्तेमाल से यह क्षेत्र आत्मनिर्भर बनेगा। दूसरी ओर राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण सड़क के बुनियादी ढांचे के निर्माण के दौरान सड़कों को बेहतर बनाने पर ध्यान केंद्रित कर रहा है। उन्होंने कहा कि ऑटोमोटिव सेक्टर को और मजबूत करने के लिए सड़क किनारे बैटरी चार्जिंग स्टेशन जैसी योजनाएं लागू की जा रही है। सार्वजनिक परिवहन के लिए किफायती प्रदूषण मुक्त ईंधन की आवश्यकता है। साथ ही गडकरी ने कहा कि कच्चे तेल के आयात को नियंत्रण में लाना चाहिए। इसके लिए जैव ईंधन, विद्युत परिवहन और बड़े पैमाने पर परिवहन और वातावरण में प्रदूषण नियंत्रण के लिए एक विकल्प है। BCN NEWS के लिए क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।